जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हैशटैग बीके सिंह भारत में। दोस्तों, आज मैं ssb यानी कि सशस्त्र सीमा बल की जॉब प्रोफाइल के बारे में आप लोगों के बीच चर्चा करूंगा। मैं आपको बताऊंगा कि ssb की जॉब प्रोफाइल क्या है, ssb की ड्यूटी कहां-कहां होती है, ssb के कौन-कौन से कार्य है, इसकी पोस्टिंग जोन कहां-कहां है, ssb में कांस्टेबल रैंक के लिए कितनी सैलरी दी जाती है, इसमें एक साल में कितने लीव दी जाती है, कितनी छुट्टियां साल भर के अंदर एक ssb के जवान को दी जाती है, और इससे रिलेटेड बहुत ही अन्य बातों पर भी हम आप लोगों के बीच चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और अगर आप लोग हमसे पूछेंगे कि मैं किस फोर्स को सबसे पहले प्रेफरेंस देना चाहूँगा, तो मैं सबसे पहले सीआईएसएफ को प्रेफरेंस देना चाहूँगा और उसके बाद ssb को। दोस्तों, मेरे से बहुत ही दोस्तों ने कमेंट करके पूछा है कि आप ssb की जॉब प्रोफाइल पर एक वीडियो बनाएं, तो इसके इसीलिए मैं ssb की जॉब प्रोफाइल पर एक वीडियो लेकर आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ssb की स्ट्रेंथ बहुत ही कम है, इसीलिए मैं ssb को आप लोगों को प्रेफरेंस में देने को कहूँगा। मात्र एक लाख तक ही सैनिक अभी पूरे भारत में ssb में है, इसलिए इसकी स्ट्रेंथ कम होने के कारण इसमें पोस्टिंग बहुत ही तेज़ी से होती है। अगर आप कांस्टेबल हैं तो आप लगभग 10 साल में हेड कांस्टेबल तक आपकी प्रमोशन हो जाएगी, यानी कि इसमें स्ट्रेंथ कम होने के कारण इसकी प्रमोशन बहुत फास्ट है। अगर आप सीआईएसएफ की बात करें तो सीआईएसएफ में आपको कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल तक जाने के लिए कम से कम 18 साल लगेंगे, लेकिन ssb में मात्र 10 साल में आप कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल तक प्रमोशन प्रमोट हो जाएंगे। और ssb की posting zones maximum maximum posting zones जो है ssb की वो सेफ जोन में है, जहाँ पे कोई बमबारी नहीं होती, कोई गोला बारूद नहीं गिराया जाता, कोई मतलब आप समझ रहे होंगे कि कोई ऐसा नहीं कि आपको जम्मू कश्मीर में भेज दिया जाएगा या चाइना के बॉर्डर पर भेज दिया जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है। ssb में आपको सेफ जोन में रखा जाएगा। हो सकता है कभी-कभी आप चुनाव की ड्यूटी में जाएं या फिर आपको बिहार और झारखंड या छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में होने वाले नक्सली ऑपरेशन में आपको ड्यूटी दिया जाए, लेकिन आपको हर हमेशा मतलब सेफ ड्यूटी ही मिलेगी।
अगर हम मेनली बात करें कि ssb का क्या काम है, तो इसका काम है अवैध हथियार तस्करी या फिर कोई अवैध काम या कानून व्यवस्था को बनाए रखना। जैसे कि इसका मेनली ड्यूटी नेपाल बॉर्डर और भूटान बॉर्डर पर दिया जाता है, यानी कि नेपाल या भूटान से आने वाले अवैध हथियार, अवैध तस्करी और अवैध रूप से जो पर्यटक या कोई भी आदमी दूसरे देश में प्रवेश करते हैं या अपने देश में प्रवेश करते हैं, उन सब की जानकारी, उन सबको रोकना, ये काम है ssb का, सशस्त्र सीमा बल का। तो ये बहुत ही सेफ ड्यूटी इन लोगों का माना जाता है, इसलिए मैं आपको सेकंड नंबर पर ssb प्रेफरेंस डालने को बोलूँगा। इसकी ssb की मेन बटालियन जो है लखनऊ में है, रानीखेत में है, सिलीगुड़ी है, पटना है, आपका तेजपुर असम में है, साथ ही साथ असम के गुवाहाटी में भी इसका मेन बटालियन है। तो इस लिहाज से ssb एक बहुत ही अच्छी पोस्ट मानी जाती है, क्योंकि इस बिहार, यूपी या फिर भूटान इस बॉर्डर इलाके में रहने वाले कैंडिडेट्स के लिए ये एक बहुत ही अच्छी पोस्ट मानी जाती है, क्योंकि उसकी होम ड्यूटी ही लग जाती है, उसकी होम ड्यूटी लग जाती है, वो घर के आसपास ड्यूटी करते हैं, इसलिए ये एक बहुत ही अच्छी पोस्ट मानी जाती है। साथ ही बॉर्डर पर ड्यूटी रहने के कारण ही आपको रिस्क अलाउंस भी दी जाती है। आपके सैलरी में hundred hundred percent risk allowance दी जाएगी, जिसके कारण आपकी सैलरी प्रत्येक माह नौ हज़ार से सत्रह हज़ार तक बढ़ जाएगी। अगर हम बात करें इसमें ड्यूटी आवर की, तो इसमें ड्यूटी आवर तीन घंटे ड्यूटी, उसके बाद छः घंटे रेस्ट होती है। इस लिहाज से यह बहुत ही आरामदायक ड्यूटी भी मानी जाती है। इसकी मैंने आपको बताया कि ड्यूटी इंडो नेपाल या इंडो भूटान बॉर्डर पर होती है। साथ ही हम अगर बात करें इसमें मेडिकल फैसिलिटीज़ की, तो इसमें पूरे भारत में जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, सभी डिस्ट्रिक्ट्स में सी सी ए पी एफ के अंडर कुछ पैनल हॉस्पिटल्स है, तो उस हॉस्पिटल्स में आप अपने परिवार के, आप अपने फैमिली की, पत्नी की या भाई की, बहन की, यानी कि आपके डिपेंडेंट जो भी है आप पे डिपेंडेंट, इसके लिए आपको एक डिपेंडेंट कार्ड बनवाना पड़ता है। इसके तहत आप डिपेंड अपने डिपेंडेंट का पूरा इलाज फ्री में करवा सकते हैं। तो चलिए इसके साथ ही कुछ और डिटेल के बारे में और कुछ डिटेल पर चर्चा करते हैं। तो ssb यानी कि सशस्त्र सीमा बल, इसकी जॉब प्रोफाइल के बारे में जानते हैं।
तो देखिए, इसकी स्थापना उन्नीस ईस्वी में हुई है। ssb की स्थापना उन्नीस ईस्वी में हुई है। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी के चीन भारत युद्ध के बाद इस फोर्स का गठन किया गया है। इस फोर्स का ज़रूरत पड़ा, फिर इसका गठन किया गया उन्नीस में। और 2014 में भारत सरकार ने ssb में लड़ाकू अधिकारियों के रूप में महिलाओं की भर्ती की भी मंजूरी दी। साथ ही हम आपको बता दें कि ssb जो है जम्मू कश्मीर में काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस या झारखंड, बिहार और छत्तीसगढ़ में नक्सल विरोधी अभियानों में संलग्न है, यानी कि इसकी ड्यूटी नक्सल ऑपरेशंस में भी दी जाती है या फिर कुछ चुनाव ड्यूटी में भी इसका, इसे मतलब रखा जाता है। या यह भारत के विभिन्न हिस्सों में आंतरिक सुरक्षा कर्तव्य यानी चुनाव कर्तव्यों और कानून और व्यवस्था को, कानून व्यवस्था के कर्तव्यों का पालन भी कर रहा है। तो ssb की की कार्य जो है कुछ इस प्रकार से थी। अगला पीपीटी पीपीटी में हम देखते हैं कि 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को ssb की मतलब स्थापना की गई। चीन भारतीय चीन भारतीय युद्ध के बाद इसकी स्थापना 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को की गई। ssb के स्वर्ण जयंती वर्ष, ssb ने वर्ष 2013 में स्वर्ण जयंती वर्ष के रूप में मनाया। 2013 में ssb ने 50 वर्ष पूरे किए। इस उपलक्ष्य में 2 अप्रैल 2013 को दिल्ली के माउंट एवरेस्ट अभियान के फ्लैग ऑफ के साथ ही इस स्वर्ण जयंती की शुरुआत हुई। कमांडेंट सुमित जोशी के नेतृत्व में ssb की स्वर्ण जयंती 50 साल पूरे होने पर मनाई गई। अगर हम बात करें इसके मुख्यालय की तो सशस्त्र सीमा बल ssb की मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। ssb के वर्तमान के महानिदेशक के बारे में अगर बात करें तो वर्तमान में ssb के महानिदेशक हैं जो कि सितंबर 2018 से अभी तक है, वर्तमान तक। उसका नाम है कुमार राजेश चंद्रा। कुमार राजेश चंद्रा, उन्होंने श्री रजनीकांत मिश्रा का स्थान लिया है। तो वर्तमान में ssb के महानिदेशक कौन है? कुमार राजेश चंद्रा। और मंत्री जो कि रिस्पॉन्सिबल है वो है अमित शाह, केंद्रीय गृह मंत्री। आपको हम बता दें ये गृह मंत्रालय के अंदर यह फोर्स आती है, तो इसका जो है मंत्री अमित शाह है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह।
उसके बाद अगर हम फैसिलिटीज़ की बात करें तो इसमें एनपीएस की व्यवस्था की गई है, यानी कि new pension scheme. Medical facility के बारे में हमने आपको अभी बताया कि किस तरह से पैनल हॉस्पिटल में फ्री में इलाज की जाती है। साथ ही साथ ssb के कुछ पर्सनल हॉस्पिटल्स भी है जो कि पूरे भारत में आप ssb की वेबसाइट को ओपन करके चेक भी कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे हॉस्पिटल्स हैं। इसमें आप, आपको कैंटीन की भी सुविधा दी जाएगी। सीपीसी यानी कि सेंट्रल पुलिस कैंटीन की सुविधा दी जाएगी। सीएपीएफ के अंदर आने वाले जितने भी फोर्स है सभी को यह फैसिलिटीज़ दी जाती है सीपीसी यानी कि सेंट्रल पुलिस कैंटीन की। इस पर आप ग्रोसरी के सामान या अन्य बहुत सारे सामान को बहुत कम दर पर खरीद पाएंगे। इसमें क्वार्टर फैसिलिटी भी दी जाती है। अगर आपकी ड्यूटी सेफ जोन में है तो आपको फैमिली क्वार्टर भी अलॉट की जाएगी, या अगर आपकी बटालियन हेडक्वार्टर में ड्यूटी है तो पर उस पर तो पर भी आपका आपको क्वार्टर फैसिलिटी दी जाएगी। और अगर आपको क्वार्टर फैसिलिटी नहीं मिल रही तो आपको होम रेंट अलाउंस या एचआरए दिया जाएगा, जो कि सिटी वाइज दिया जाता है। इन सिटियों को एक्स, वाई और जेड ग्रुप में बांटा गया है। सभी ग्रुप के लिए भिन्न भिन्न प्रकार की एचआरए रेट रखी गई है। जैसे कि अगर आप दिल्ली, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता इत्यादि से बिलोंग करेंगे तो इसमें आपको 24% बेसिक का 24% आपको एचआरए दिया जाएगा, जो कि ये फर्स्ट क्लास सिटी के लिए है। इसी तरह से वाई क्लास और जेड क्लास सिटी भी इस कैटेगरी में पूरे सिटीज़ को बांटी गई है। तो अगर हम बात करें, अगर हम आगे बढ़ें तो देखते हैं कि ड्यूटी, तो मैंने आपको मेनली ड्यूटी के बारे में भी बता दिया कि कहाँ कहाँ इसकी ड्यूटी लगती है। सैलरी के बारे में भी मैंने भी बता दिया। सैलरी इसकी बेसिक सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ है, इक्कीस हज़ार सात सौ इसकी बेसिक सैलरी है। इसके साथ इसमें अगर आप कुछ दूरी से ड्यूटी करने जाते हैं तो इसके लिए आपको टीपीटी अलाउंस दी जाएगी। साथ ही आपको हमने बताया कि एचआरए दिया जाएगा अगर आपको फैमिली क्वार्टर नहीं मिला है तो। साथ ही आपको इसमें बहुत सारे अलाउंसेस दिए जाते हैं, नाइट अलाउंस और shop allowance, hair cutting allowance, मतलब बहुत सारे अलाउंस आपको इसमें दिए जाते हैं। अगर आपको एक या दो बच्चे हैं अगर आपको, तो इसके लिए आपको साल में इसके पढ़ाई के खर्च भी दिए जाते हैं। तो मेनली ये सब बहुत कुछ बात है। तो लीव की अगर बात करें तो आपको साल भर में साठ ई एल यानी कि अर्न लीव, ये साठ आपको दी जाती है, और सी एल कैजुअल लीव ये आपको पंद्रह दी जाती है।
यानी कि साठ ई एल में अगर आपने इस वर्ष ई एल एक भी खर्च नहीं किया, यानी कि या फिर अगर आप को जैसे साठ ई एल दिया गया है तो साठ ई एल में अगर आप इस वर्ष तीस ई एल को खर्च करते हैं तो बाकी बचा तीस ई एल आपको आपके अगले साल में ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर हम सी एल की बात करें तो सी एल जो कि पंद्रह दिए जाते हैं, अगर आपने इस वर्ष इसे खर्च नहीं किया तो अगले वर्ष मतलब ये ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा। तो प्रत्येक साल सी एल को खर्च करना पड़ता है और अगर आप ई एल को खर्च नहीं भी करते हैं, ई एल नहीं भी लेते हैं, तो वो अगले साल आपकी छुट्टी ऐड हो जाएगी। तो इस तरह से लीव की मैंने आपको जानकारी दी। अगर आप इस मातृ है, मतलब आपको मैटरनल लीव भी इसमें दिया जाता है। अगर आप गर्भवती महिला हैं तो इसके लिए आपको भी छुट्टी कम से कम पाँच महीने की छुट्टी दी जाएगी। और पेटर्निटी लीव भी इसमें दिया जाता है। अगर आप पिता बने हैं तो इसके लिए आपको पंद्रह से बीस दिन तक एक्स्ट्रा लीव दी जाएगी। और नेक्स्ट अगर हम देखें इसमें सैलरी की, तो आपको बता दिया कि सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक है, इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ तक इसकी सैलरी है, बेसिक सैलरी। और एनुअल बजट इसमें SSB के लिए छः हज़ार पाँच सौ निन्यानवे करोड़ प्रत्येक वर्ष इसका बजट पेश किया जाता है। अगर मोटो की बात करें तो SSB का मोटो है सर्विस, सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड, सेवा, सुरक्षा और भाईचारा। तो भाईचारा इस शब्द से ही आपको पता लग रहा होगा कि यह फोर्स बहुत ही शांत है, बहुत ही मतलब इसमें भाईचारा है। दोस्तों आपको बता दें, अगर आप हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं, क्योंकि बेल आइकन को अगर आप दबाते हैं तो मेरा वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा दें। और हम आपको बता दें, अगर आप लोगों को सी I S F के जॉब प्रोफाइल के बारे में भी वीडियो चाहिए तो आप मेरे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। आपके कमेंट के बाद हम सी I S F पर भी एक जॉब प्रोफाइल का वीडियो लेकर आएंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट बढ़ते हैं और देखते हैं ट्रेनिंग टाइम सैलरी। तो ट्रेनिंग टाइम में आपको बहुत कम सैलरी मिलती है, लगभग तेईस हज़ार के आसपास आपको सैलरी ट्रेनिंग टाइम में दी जाएगी, क्योंकि ट्रेनिंग टाइम में आपको कोई एक्स्ट्रा अलाउंसेस नहीं दी जाती है, जैसे कि हार्ड ड्यूटी अलाउंस या फिर या फिर रिस्क अलाउंस वगैरह वगैरह आपको नहीं दी जाती है, जिस कारण से ट्रेनिंग टाइम में आपकी सैलरी बहुत ही कम होती है। और राशन मनी भी आपको ट्रेनिंग टाइम में नहीं दिया जाता है, क्योंकि आपका राशन यानी कि ट्रेनिंग सेंटर के द्वारा ही आपको भोजन मुहैया करा दिया जाता है, इसलिए आपको ट्रेनिंग टाइम में राशन मनी भी नहीं दिए जाते हैं। तो इन सब अलाउंस की नहीं दिए जाने के कारण आपकी सैलरी ट्रेनिंग टाइम में बहुत कम होती है, लगभग तेईस हज़ार होती है। बहुत से कैंडिडेट का कमेंट आता है कि कब से सैलरी स्टार्ट होगी, यानी कि ज्वाइनिंग के कितने दिन बाद से सैलरी स्टार्ट होगी। तो हम आपको बता दें कि आपके ज्वाइनिंग के पहले महीने तो आपको सैलरी नहीं मिलने वाली है, पहले दूसरे दूसरे महीने के लास्ट तक आपकी सैलरी, यानी कि दूसरे महीने से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि अकाउंट से रिलेटेड बहुत सारे काम होते हैं जो कि सेंटर को करने पड़ते हैं। ट्रेनिंग सेंटर को बहुत सारे काम सबकी, सभी के अकाउंट से रिलेटेड, बैंक से रिलेटेड कार्य करने पड़ते हैं, जिस कारण से आपकी सैलरी एक महीने लेट होती है। तो दूसरे महीने से आपको रेगुलर सैलरी मिलने लगेगी, क्योंकि आर्मी वगैरह में सैलरी जो है ट्रेनिंग टाइम में नहीं दी जाती है, लेकिन वैसा इस फोर्स में नहीं है। इसमें आपको सैलरी ट्रेनिंग टाइम में भी दी जाएगी, लेकिन फर्स्ट महीने में आपको सैलरी नहीं दी जाएगी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट में हमको आपको फिर से आग्रह करेंगे कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर बात करें गजेटेड ऑफिसर्स की, तो गजेटेड ऑफिसर्स की अगर हम बात करें तो सबसे नीचे आता है असिस्टेंट कमांडेंट, उसके बाद डिप्टी कमांडेंट, उसके बाद सेकंड इन कमांड, उसके बाद कमांडेंट, उसके बाद deputy inspector, inspector general, special director general, उसके बाद डायरेक्टर जनरल, जिसे आप डीजी बोलते हैं, महानिदेशक, जिसे आप डीजी बोलते हैं या महानिदेशक बोलते हैं। अगर हम बात करें नॉन गजेटेड रैंक्स की, एनजीओज की, तो सबसे नीचे हो जाएगा कांस्टेबल, उसके बाद हेड कांस्टेबल, उसके बाद असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, उसके बाद सब इंस्पेक्टर, उसके बाद इंस्पेक्टर। ये थे नॉन गजेटेड रैंक। उसके बाद करें बात करें असिस्टेंट कमांडेंट्स कैसे बनते हैं, तो यूपीएससी के द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट कराई जाती है, जिसके बाद यूपीएससी से assistant commandant, direct assistant commandant के पद पर नियुक्ति होती है। यह यूपीएससी के द्वारा होती है। तो ये है ssb की वर्दी, जो कि कैमोफ्लेज वर्दी है, आप देख रहे हैं इस वर्दी में ये उस्ताद और ये है ssb की कैमोफ्लेज वर्दी।
उसके बाद बात कुछ और लाइन पर बात करें कि ssb को भारत नेपाल सीमा के लिए बॉर्डर गार्डिंग फोर्स और लीड इंटेलिजेंस एजेंसी एलआई के रूप में घोषित किया गया था और सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की रखवाली का काम सौंपा गया था। उत्तराखंड के राज्यों के साथ लंबी भारत नेपाल सीमा तीन जिलों के साथ दो सौ तिरसठ किलोमीटर, उत्तर प्रदेश के सात जिले के साथ पाँच सौ निन्यानवे पॉइंट थ्री किलोमीटर, बिहार के सात जिलों के साथ आठ सौ पॉइंट चार किलोमीटर एवं पश्चिम बंगाल के एक सौ पाँच पॉइंट छः किलोमीटर, जिसमें कि एक जिला आता है, और सिक्किम के निन्यानवे किलोमीटर क्षेत्र को ssb कवर करती है। यानी कि इन सभी बॉर्डर पर ssb की तैनाती होती है। मार्च 2004 में ssb को सिक्किम के 32 किलोमीटर, पश्चिम बंगाल के एक सौ तिरासी किलोमीटर में, जिसमें कि दो जिले आते हैं, और असम के दो सौ सड़सठ किलोमीटर में चार जिले के साथ साथ भारत और भूटान के छः सौ निन्यानवे किलोमीटर क्षेत्र की रखवाली का काम भी सौंपा गया था। और अरुणाचल प्रदेश के 217 किलोमीटर, जिनमें कि दो जिले आते हैं, उनको भी ssb को सौंपा गया। अगर डेपुटेशन की बात करें तो इसके अंतर्गत आप एनडीआरएफ में जा सकते हैं, एसपीजी में जा सकते हैं, जो कि स्पेशल प्रोटेक्शन फोर्स है, एनडीआरएफ यानी कि national disaster response force, Marcos में आप जा सकते हैं, आईबी या रॉ में भी आपकी डेपुटेशन हो सकती है पाँच साल के लिए। इन सब फोर्स में आप ssb से पाँच साल के लिए जाके सेवा दे सकते हैं और फिर आप पाँच साल के बाद जिस बटालियन में ssb में है उसी बटालियन में वापस आ जाएंगे। तो दोस्तों ये थे ssb से संबंधित कुछ मुख्य बातें। ssb की जॉब प्रोफाइल पर मैंने आपको सारी जानकारी दी। दोस्तों आपको बता दें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। बेल आइकन को दबाने के बाद आप ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएंगी। और आपको एक बार बता दें कि आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि सभी को पता चल सके कि आप ssb को किस तरह से देखते हैं। तो दोस्तों अगर आपको सीआईएसएफ पर भी जॉब प्रोफाइल का वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। धन्यवाद।